नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल dream11 teams में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे South Africa versus West Indies के बीच होने वाले तीसरे और फाइनल टी ट्वेंटी मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा The Wanderers Stadium Johannesburg के ग्राउंड के ऊपर। आज रात को नौ बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहली बात दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा, आपके लाइक से काफी मोटिवेशन मिलती है। और लाइक कर दो यार, लाइक करना तो फ्री है। दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वेन्यू स्टेट्स के बारे में। देखो दोस्तों, आपको पता है कि ये वाला मैच खेला जाएगा The Wanderers Stadium Johannesburg के ग्राउंड के ऊपर। और दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर recently South Africa T twenty league के मैच खेले गए थे। और दोस्तों अगर हम लास्ट के छह मैचों के रिकॉर्ड की बात करें ना, तो इन छह मैचों के अंदर पिच ने काफी हद तक एक बैलेंस बिहेवियर शो किया था, जिसके अंदर बैट्समैन और बॉलर दोनों ही चले थे। अगर हम बात करें लास्ट वाले मैच की, तो वो खेला गया था प्रिटोरिया कैपिटल्स और पार्ल्स रॉयल्स के बीच। उस मैच में पहली इनिंग में एक सौ तिरपन रन बने, दूसरी इनिंग में एक सौ चौबीस रन बने, दोनों इनिंग को मिला के अठारह विकेट गिरे। उससे पहले मैच खेला गया था Johannesburg सुपर किंग और एमआई केपटाउन के बीच। उस मैच में पहली इनिंग में एक सौ नवासी रन बने, दूसरी इनिंग में एक सौ तेरह रन बने, लेकिन दोनों इनिंग को मिला के सोलह विकेट गिरे। तीसरा मैच खेला गया था Johannesburg सुपर किंग और साउथर्न ईस्टर्न कैप के बीच, जिसके अंदर पहली इनिंग में एक सौ साठ, दूसरी इनिंग में एक सौ छत्तीस, दोनों इनिंग को मिला के पंद्रह विकेट गिरे। ऐसे ही आप और मैचों के रिकॉर्ड भी देख सकते हो। ओवरऑल दोस्तों अगर मैं आपको इन शॉर्ट बोलना चाहूं तो देखो दोस्तों, रन भी बने हुए हैं और विकेट भी गिरे हुए हैं, यानी आपको कहीं ना कहीं एक बैलेंस पिच देखने को मिल सकती है जो कि बैट्समैन प्लस बॉलर दोनों को फेवर कर सकती है, और उसी हिसाब से आप टीम बनाइए। अगर दोस्तों इस ग्राउंड पे खेले गए इंटरनेशनल मैचेस की बात करें तो तीस मैच खेले गए, जिसमें चौदह पहले बैटिंग करने वाली टीम और सोलह सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। और दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ तिहत्तर रन है। अगर आप स्कोर पैटर्न देखोगे ना तो एक सौ पचास से नीचे स्कोर नौ बार, एक सौ पचास से वन सिक्सटी रन के बीच में स्कोर छह बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में स्कोर चार बार और एक सौ नब्बे प्लस स्कोर ग्यारह बार। स्कोर भी काफी वेरी हुआ है, यानी कहीं ना कहीं आपको एक बैलेंस विकेट देखने को मिल सकती है। अब देखो दोस्तों, साउथ अफ्रीका और वेस्ट इंडीज के बीच इस सीरीज के दो मैच ऑलरेडी खेले जा चुके हैं और वो दोनों मैच खेले गए थे सुपर स्पोर्ट्स पार्क के ग्राउंड के ऊपर। अगर दोस्तों उसमें पहले मैच की बात करें तो पहले मैच में बारिश आ गई थी और वो मैच वेस्ट इंडीज की टीम तीन विकेटों से जीत गई थी, जिसमें साउथ अफ्रीका की टीम ने ग्यारह ओवर का मैच हुआ था, पहले बैटिंग करते हुए एक सौ इकतीस रन बनाए थे आठ विकेट पे, वेस्ट इंडीज ने एक सौ बत्तीस रन बना के तीन विकेटों से मैच जीत लिया था। उस मैच में dream11 पे कप्तान बने थे एस मंगाला, जिन्होंने अट्ठारह रन बनाए थे और तीन विकेट लिए थे। वहीं दोस्तों दूसरा मैच उसी ग्राउंड यानी सुपर स्पोर्ट्स ग्राउंड के ऊपर हुआ था और उस ग्राउंड के ऊपर क्या हुआ कि वेस्ट इंडीज की टीम ने पहले बैटिंग की, दो अट्ठावन रन बनाए पांच विकेट पे। साउथ अफ्रीका ने दो सौ उनसठ रन बना के छह विकेटों से मैच जीत लिया था और उस मैच में जो प्लेयर Dream11 पे कैप्टन वाइस कैप्टन बने थे वो बने थे क्विंटन डिकॉक और जॉनसन चार्ल्स। देखो दोस्तों, पहले मैच के अंदर विकेट फॉल हुए क्योंकि यहाँ पे 11 ओवर का मैच था और कभी भी बारिश की वजह से अगर मैच कम ओवर का होता ना तो प्लेयर आते ही मारने की कोशिश करते हैं, उस वजह से आउट हो गए। लेकिन सुपर स्पोर्ट्स पार्क की जो पिच है वो बैट्समैन को फेवर कर रही थी। लेकिन ये वाला मैच खेला जाएगा Johannesburg के ग्राउंड के ऊपर। यहाँ की पिच एक बैलेंस पिच देखने को मिल सकती है जिसमें बॉलर भी अपना कमाल दिखा सकते हैं। अगर दोस्तों इन दोनों मैचेस के बेसिस पे अगर हम बात करें टॉप पिक्स, तो देखो दोस्तों Quinton de Kock wicket keeping करेंगे और ओपनिंग करने आएंगे तो ड्रीम टीम में आने के हाई चांस है। एडन मार्करम भी आ सकते हैं। एनरिक नोकिया पहले मैच खेले थे, ड्रीम टीम में थे। कागिसो रबाडा दूसरा मैच खेले थे, विकेट नहीं मिला था, लेकिन इनमें से जो भी खेलेगा वो प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। वेन पार्नेल दोस्तों तीन से चार ओवर की पूरी बॉलिंग भी करेंगे और बैटिंग भी करेंगे। जेसन होल्डर दोस्तों लास्ट मैच में ड्रीम टीम में थे, इस मैच में खेलेंगे तो भी आ जाएंगे। ऑडियंस में दोस्तों दोनों मैचों में ड्रीम टीम में थे और ये प्लेयर डेथ में बॉलिंग करने आता है तो इसके विकेट मिलने के चांस भी बढ़ जाते हैं। उसके बाद दोस्तों रोमन पोवेल और रीजा हेंड्रिक्स, ये दोनों प्लेयर भी आपके लिए क्रूशियल रह सकते हैं। यानी दोस्तों ये आठ प्लेयर टॉप पिक्स देखने को मिल सकते हैं। अब दोस्तों इनमें से कौन सा प्लेयर फ्लॉप हो सकता है, कौन किसको आउट कर सकता है, वो हम वीडियो में आगे जानेंगे और बाकी तीन प्लेयर आपको क्या चूज करने हैं वो भी हम वीडियो में आगे जानेंगे, तो वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो लाइक कर दो यार, लाइक करना बहुत जरूरी है। आपके लाइक से मेरे को बहुत मोटिवेशन मिलती है और लाइक करना तो बिल्कुल ही फ्री है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं साउथ अफ्रीका की पॉसिबल Playing 11 क्या रह सकती है। देखो दोस्तों साउथ अफ्रीका की तरफ से आपको ओपनिंग करते दिख सकते हैं क्विंटन डिकॉक और रीजा हेंड्रिक्स, और तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं राइले रोसवो। ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Aiden Markram, David Miller, Heinrich Klaasen middle order की कमान संभालेंगे। उसके बाद दोस्तों मार्को येंसन और वेन पार्नेल बैटिंग और बॉलिंग दोनों चीजें कर सकते हैं। वहीं दोस्तों इनकी तरफ से बॉलिंग की बात करें तो S Magala, Kagiso Rabada, T Shamsi, Wayne Parnell, Marco Jansen, ये पांच बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। और छठा बॉलिंग ऑप्शन इनके पास है एडन मार्करम, जो कि लास्ट के दो मैचों से बॉलिंग तो नहीं कर रहे हैं। अब देखो दोस्तों इनकी तरफ से क्या चेंजेस हो सकते हैं। पहले मैच में एनरिक नोकिया खेले थे, दूसरे मैच में कागिसो रबाडा खेले थे। ये क्रूशियल मैच है, सीरीज का फाइनल मैच है। साउथ अफ्रीका की टीम सीरीज जीतने के नजरिए से उतरेगी तो हो सकता है कागिसो रबाडा और एनरिक नोकिया को दोनों को ही मौका दे दिया जाए इस मैच के अंदर, और हो सकता है मंगाला को रेस्ट दे दिया जाए इस मैच के अंदर। तो अगर ऐसा सिनेरियो होगा उस केस में Marco Jansen, Wayne Parnell, Kagiso Rabada और मंगाला तीनों चारों आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। वहीं दोस्तों पहले मैच में शमसी को मात्र एक विकेट मिला था और दूसरे मैच में शमसी को विकेट नहीं मिला था। लेकिन ये वाला मैच कहां पे खेला जाएगा? Johannesburg के ग्राउंड के ऊपर, जहां पे स्पिनर को भी विकेट मिलते हैं। तो ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल रह सकता है। उसके बाद बैटिंग की बात करें तो क्विंटन डिकॉक पहले मैच में जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन दूसरे मैच में सौ रन बनाए थे। रीजा हेंड्रिक्स दोनों मैचों में ड्रीम टीम में थे, एडन मार्करम की बैटिंग भी आ जाती है, ड्रीम टीम में भी आ जाते हैं। वहीं दोस्तों डेविड मिलर पहले मैच में 48 रन, दूसरे मैच में ड्रीम टीम में नहीं थे। रीजन बहुत सिंपल है दोस्तों, अगर साउथ अफ्रीका का टॉप ऑर्डर जल्दी आउट होगा तो ही डेविड मिलर को ज़्यादा परफॉर्मेंस देने का मौका मिलेगा। यानी अगर आप साउथ अफ्रीका के टॉप ऑर्डर पे ट्रस्ट दिखाओ तो आप डेविड मिलर को ड्रॉप कर सकते हो, और अगर आपको लगे कि साउथ अफ्रीका का टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा उस केस के अंदर डेविड मिलर अच्छा ऑप्शन रह सकता है। और दोस्तों ग्रैंड लीग का एक प्लेयर और ट्रंप निकल के आ सकता है, राइले रोसो लास्ट के दोनों मैचों में फ्लॉप है, लेकिन बैटिंग तीन नंबर पर करने आता है और इस प्लेयर के ऊपर बहुत ही कम बंदे ध्यान देंगे। तो आप ये देख सकते हो, मैंने आपको इनका पूरा प्लेइंग इलेवन का ऑर्डर समझा दिया है। बाकी दोस्तों हाई चांस तो है कि ये आपको यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। अगर कोई चेंज होता है तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर दूंगा, और टेलीग्राम का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लिंक पे क्लिक करके आज से ज्वाइन कर सकते हो। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं वेस्ट इंडीज की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या रह सकती है इस मैच के अंदर। देखो दोस्तों वेस्ट इंडीज की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए देख सकते हैं ब्रेंडन किंग और काइली मेयर्स, जो कि लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग करने आए थे, और तीन नंबर पे बैटिंग करने आए थे जॉनसन चार्ल्स। ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Nicholas Pooran, Rovman Powell, Jason Holder, Raymon Reifer, Romario Shepherd तक बैटिंग कर सकते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो लास्ट मैच के अंदर Akeal Hosein, Odean Smith, Sheldon Cottrell, Romario Shepherd, Raymon Reifer, Jason Holder, इनके पास ये छह बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। और कभी कभार काइली मेयर्स भी बॉलिंग करने आ जाते हैं। अब देखो दोस्तों ये मैच है काफ़ी क्रूशियल मैच, यहाँ पे अल्जारी जोसेफ का खेलने का चांस बन सकता है, हाई चांस है खेल सकते हैं, और खेलेगा तो इंपॉर्टेंट रह सकता है। पहले मैच में एक विकेट निकाला था। वहीं दोस्तों ओडियन स्मिथ लगातार दोनों मैचों में ड्रीम टीम में आए हैं, पहले मैच में दो विकेट निकाले थे, लेकिन दोस्तों ये प्लेयर डेथ ओवर में बॉलिंग करने आ सकता है। उसके बाद दोस्तों रोमारियो शेफर्ड भी दोनों मैचों में ड्रीम टीम में आए हैं, पहले मैच में विकेट निकाले थे, दूसरे मैच में रन भी बनाए थे। उसके बाद दोस्तों होल्डर आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है, रोमन पोवेल इंपॉर्टेंट रह सकता है। और देखो दोस्तों यहाँ पे जॉनसन चार्ल्स ने पहले मैच में रन बनाए थे और दूसरे मैच में शानदार 116 रनों की पारी खेली थी, तो ये प्लेयर भी काफ़ी क्रूशियल दिख रहा है। लेकिन जॉनसन चार्ल्स का क्या है, आते ही मारने की कोशिश करेगा और मारने के चक्कर में आउट भी हो सकता है, क्योंकि जो प्लेयर पिछले मैच में सेंचुरी बना के आता ना, वो इतना कॉन्फिडेंट होता है कि वो हर बॉल घुमाएगा और आउट भी हो सकता है, और उस प्लेयर के ऊपर ज़्यादातर बंदे ध्यान भी देंगे। तो अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क लो ना ग्रैंड लीग के अंदर, तो उस केस के अंदर निकोलस पूरन, ब्रेंडन किंग और काइली मेयर्स में से किसी को मौका दे सकते हो। ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग के अंदर डिफरेंशियल निकल के आ सकते हैं। अब देखो दोस्तों मैं आपको हर वीडियो में डिफरेंशियल प्लेयर बोलता हूँ। डिफरेंशियल से मेरा क्या मतलब, मैं आपको एक चीज़ समझा देता हूँ। अभी आईपीएल भी आ रहा, वो भी हम कवर करेंगे, तो उसमें भी ये चीज़ आपको मदद करेगी, आप रेगुलर वीडियो देखोगे तो। देखो दोस्तों आपने कभी भी देखा होगा जो बंदा Dream11 के ऊपर फर्स्ट रैंक लाता है या सौवीं रैंक लाता है या हज़ारवीं रैंक लाता है या दस हज़ारवीं रैंक लाता है, कोई भी रैंक आती हो, उसके अंदर कुछ प्लेयर, सात से आठ प्लेयर ऐसे होते हैं जो सेफ प्लेयर होते हैं। सेफ प्लेयर से मेरा कहने का मतलब कि वो प्लेयर जिनके ऊपर हर बंदा ध्यान देने वाला है। जैसे इस मैच के अंदर अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे क्विंटन डी कॉक के ऊपर हर बंदा ध्यान देगा। हो सकता है फ्लॉप हो जाए, वो एक अलग बात है, लेकिन ध्यान तो हर बंदा देगा, टीम में रखेगा। अगर मैं बात करूं तो एडन मार्करम को ऑलमोस्ट हर बंदा टीम में रखेगा, अपनी किस्मत खराब हो तो फ्लॉप हो जाए, बाकी हाई चांस तो ना कि ड्रीम टीम में आ सकता है। तो ऐसे सात से आठ प्लेयर तो हर एक बंदे की टीम में होते हैं जो सेफ होते हैं, लेकिन जो तीन से चार डिफरेंशियल प्लेयर होते हैं ना, उनके ऊपर कोई ध्यान नहीं देता। और यहाँ पे मैं जब डिफरेंशियल प्लेयर बोल रहा हूँ तो वही तीन से चार प्लेयर होते हैं और उनको आपको रोटेट करना पड़ेगा। ना मैं भगवान हूँ ना कोई और भगवान है, चाहे कितना ही बड़ा फैंटेसी एक्सपर्ट हो, आपको एग्जैक्ट टीम नहीं दे सकता। हमारा काम होता है या मेरा काम मैं पर्सनली बताऊं तो आपको एक पॉसिबल प्लेइंग इलेवन का अंदाजा लगाना, कौन सा प्लेयर फॉर्म में है, कौन सा प्लेयर कितने पॉइंट दे सकता है, वो चीजें बताना होता है मेरे भाइयों। तो ये चीजें आपको समझनी पड़ेगी। तो यहाँ पे देखो दोस्तों, ब्रेंडन किंग पहले मैच में ड्रीम टीम में थे, दूसरे मैच में ड्रीम टीम में नहीं आए तो सिलेक्शन थोड़ा कम होगा। लेकिन जॉनसन चार्ल्स दोनों मैचों में ड्रीम टीम में थे तो इस वजह से इसका सिलेक्शन ज्यादा होगा। अब चार्ल्स मारने की कोशिश करेगा आते ही, आपको ही पता है, तो या क्या होगा, या तो वो रन बनाएगा या वो आउट होगा। तो आउट होगा अगर आपने ड्रॉप करके यहाँ पे ब्रेंडन किंग, काइली मिल्स या निकोलस पूरन में से किसी एक को अलग-अलग टीमों में रोटेट किया तो हो सकता है आप ड्रीम टीम में ज़्यादा रैंक लाओ ओपोनेंट से, और अगर चार्ल्स चल गया तो हो सकता है आपकी उनचास भी वापस ना आए। तो ये चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी। बाकी हाई चांस है कि वेस्ट इंडीज की यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी, जिसमें अगर मैं एक आधा और डिफरेंशियल प्लेयर की बात करूं तो रेमन रेफर निकल के आ सकता है अगर टीम इसको खिलाती है। अकील हुसैन निकल के आ सकता है क्योंकि इस ग्राउंड के ऊपर स्पिनर को विकेट मिलते हैं। अकील हुसैन ने पहले मैच में मात्र एक विकेट लिया था, दूसरे मैच में बहुत पिटाई हुई थी, विकेट नहीं मिला था, लेकिन इस मैच में डिफरेंशियल निकल के आ सकता है क्योंकि ये मैच Johannesburg पे खेला जाएगा और मैंने आपको Johannesburg के रिकॉर्ड दिखाए हैं, अठारह विकेट, सोलह विकेट, पंद्रह विकेट, आठ विकेट, अठारह विकेट, आठ विकेट। लास्ट के छह में से अगर आप दो मैच छोड़ दो ना तो ऑलमोस्ट हर मैच में दस से पंद्रह पंद्रह विकेट गिरे हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो ये प्लेइंग इलेवन है, चेंज होगा तो टेलीग्राम पे बता दूंगा, और लाइक कर दो यार वीडियो को। अब देखो दोस्तों जल्दी जल्दी कर लेते हैं प्लेयर कंपैरिजन। प्लेयर कंपैरिजन हम करेंगे सेक्शन वाइज। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन की बात कर लेते हैं। विकेट कीपर में क्विंटन डी कॉक ओपनिंग करने आते हैं, पहले मैच में जीरो, दूसरे मैच में सौ। हेनरिच क्लासन ने कोई खास परफॉर्मेंस अभी तक दिया नहीं है। निकोलस पूरन सोलह और दो रन बनाए लास्ट के दो मैचों में, लेकिन विकेट कीपिंग करते तो उससे एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकते हैं। और जॉनसन चार्ल्स ओपनिंग करने आते हैं, पहले मैच में अट्ठाईस, दूसरे मैच में एक सौ सोलह रन। अगर सेफ ऑप्शन की बात करें तो मैं फर्स्ट चॉइस तो क्विंटन डी कॉक को ही दूंगा, सेकंड चॉइस आप चाहो तो आप जॉनसन चार्ल्स के साथ जा सकते हो, लेकिन अगर आप रिस्क लो ना थोड़ा बहुत तो आप यहाँ निकोलस पूरन को मौका दे सकते हो। हो सकता है यहाँ पे जॉनसन चार्ल्स जल्दी आउट हो जाए, निकोलस पूरन विकेट कीपिंग से भी पॉइंट दे दे और चार नंबर बैटिंग करते हुए रन भी बना दे और आपके लिए ड्रीम टीम में भी आ जाए।
अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैट्समैन के बारे में। बैट्समैन दोस्तों हमारे पास साउथ अफ्रीका की तरफ से डेविड मिलर पांच नंबर बैटिंग करने आते हैं, पहले मैच में अड़तालीस, दूसरे में दस। राइले रोसो तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं, दस और सोलह रन बनाए लास्ट के दो मैचों में। हेनरिक्स ओपनिंग करते हैं, इक्कीस और अड़सठ रन बनाए लास्ट के दो मैचों में। ट्रिस्टन स्टब को खेलने का मौका नहीं मिला है। वहीं दोस्तों वेस्ट इंडीज की तरफ से ब्रेंडन किंग है, लास्ट मैच में ओपनिंग की थी एक रन, उससे पहले वाले मैच में तेईस रन। रोवमैन पॉवेल तिरालीस और अट्ठाईस रन बनाए लास्ट के दो मैचों में। एस ब्रुक्स को खेलने का मौका नहीं मिला है। अगर दोस्तों मैं यहाँ पे सेफ ऑप्शन की बात करूं तो एक तो रोवमैन पॉवेल मेरा फिक्स है क्योंकि ये पांच या छह नंबर बैटिंग करने आएगा, ड्रीम टीम में आ जाएगा, दोनों मैचों में तो आया है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे रीजा हेंड्रिक्स वैसे तो सेफ निकल के आ रहा है क्योंकि दोनों मैचों में रन बनाए, लेकिन Johannesburg के ग्राउंड के ऊपर अगर विकेट फॉल होते हैं तो उस केस में राइले रोसो और डेविड मिलर जैसे प्लेयर भी कमाल कर सकते हैं। लेकिन सेफ जाना हो तो रीजा हेंड्रिक्स और रोवमैन पॉवेल, तीसरा बैट्समैन चूज करना हो तो राइले रोसो और ब्रेंडन किंग में से किसी एक को दे देना। और ग्रैंड लीग के अंदर जाना हो तो रोवमैन पॉवेल को आप फिक्स रखने का रिस्क ले सकते हो। उसके बाद डेविड मिलर हो गया, राइले रोसो हो गया, इनमें से किसी एक को मौका दे सकते हो या ब्रेंडन किंग के साथ जा सकते हो, ये आपका रिस्क। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं ऑलराउंडर के बारे में। ऑलराउंडर में साउथ अफ्रीका की तरफ से Aiden Markram off break bowler है, चार नंबर बैटिंग करने आते हैं, चौदह और अड़तीस रन बनाए लास्ट के दो मैचों में, लेकिन बॉलिंग नहीं की है। मार्को येंसन लास्ट मैच खेले थे, तीन विकेट लिए थे। वहीं दोस्तों वेस्ट इंडीज की तरफ से जेसन होल्डर लास्ट मैच खेले थे, right arm fast medium bowling कर लेते हैं, एक विकेट लिया था। रोमारियो शेफर्ड ने पहले मैच में तीन रन एक विकेट, दूसरे मैच में इकतालीस रन, लेकिन बॉलिंग नहीं की थी। तो देखो यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम के अंदर बॉलिंग में चेंज हो सकता है क्योंकि इनके पास सात बॉलिंग ऑप्शन है, मैंने आपको बताया है। काइली मेयर्स ओपनिंग करने आते हैं, छह रन इक्यावन रन लास्ट के दो मैचों में। रैमन रेफर को लास्ट मैच में एक विकेट मिलता, रोस्टन चेज खेले ही नहीं थे। अब सेफ ऑप्शन की बात करें तो first choice Aiden Markram, second choice Jason Holder, third choice Marco Jansen और फोर्थ चॉइस रोमारियो शेफर्ड। ये चारों प्लेयर सेफ निकल के आ रहे हैं। इनमें से अगर आप रिस्क लेते हो एक आधी टीम में तो फिर आप काइली मेयर्स को मौका दे सकते हो। हो सकता है रोमारियो शेफर्ड फ्लॉप हो जाए, होल्डर फ्लॉप हो जाए, या हो सकता है मार्करम भी फ्लॉप हो जाए, उसकी जगह काइली मेयर्स ड्रीम टीम में आ जाए। लेकिन अभी के लिए मैं इन चारों के ऊपर ही फोकस रखने वाला हूं इस मैच के अंदर। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बॉलिंग के बारे में। बॉलिंग में साउथ अफ्रीका की तरफ से कागिसो रबाडा लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था, right arm fast medium bowling कर लेते हैं। एनरिक नोकिया को पहले मैच में एक विकेट, दूसरा मैच खेले नहीं थी। एल इंगिडी को खेलने का मौका नहीं मिला। पार्नेल को लास्ट मैच के अंदर दो विकेट मिले थे, पहले मैच में विकेट नहीं मिला था। विकेट नहीं मिलने का सिंपल रीजन था क्योंकि वो मैच ग्यारह ओवर का हुआ था और पार्नेल ने मात्र दो ओवर की बॉलिंग की थी। शमसी को पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में विकेट नहीं। बी फोर्टने लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में विकेट नहीं। एस मंगाला ने पहले मैच में तीन विकेट निकाले थे, दूसरे मैच में विकेट नहीं मिला था। वहीं दोस्तों वेस्ट इंडीज की तरफ से Alzarri Joseph right arm fast medium pacer है, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में विकेट नहीं मिला था। Akeal Hosein left arm orthodox pacer है, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में विकेट नहीं मिला था। ओडियन स्मिथ ने दोनों मैचों में विकेट निकाले हैं। Sheldon Cottrell left arm fast medium pacer है, पहले मैच में दो विकेट, दूसरे मैच में विकेट नहीं। और यानिक कारिया को खेलने का मौका नहीं मिला है। अगर सेफ ऑप्शन की बात करें तो देखो दोस्तों यहाँ पे ओडियन स्मिथ मेरा first choice, Alzarri Joseph second choice, Anrich Nortje third choice, fourth choice Kagiso Rabada और अगर चाहो तो पांचवा बॉलर एल पार्नल को ले सकते हो। हो सकता है अगर रबाडा और एनरिक नोकिया में से कोई एक खेले तो फिर आप पार्नल को फिक्स मान के चल सकते हो। और ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आपको बता दूं कि इस ग्राउंड के ऊपर स्पिनर को विकेट मिले पिछले कुछ मैचों के अंदर, तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि इस मैच में भी स्पिनर को विकेट मिले। और अगर ऐसा होता उस केस में शमसी, फॉर्चूने, अकील हुसैन, ये इनमें से कोई प्लेयर डिफरेंशियल निकल के आ सकता है। और डिफरेंशियल को यूज कैसे करना वो मैंने आपको पीछे ऑलरेडी बता दिया, अगर आपने वीडियो को पूरा नहीं देखा तो। हाँ यार लाइक कर दो, लाइक नहीं। अब देखो दोस्तों टीम और टिप्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, मैं ये वीडियो आपके लिए शॉर्ट्स रखने की कोशिश कर रहा हूँ और थोड़ा रिस्की मैच है तो मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि आप कम ही इन्वेस्ट करो। अभी आईपीएल आ रहा है, आईपीएल के अंदर हम फिर से फोड़ने वाले हैं अच्छी तरीके से। अगर इस टीम की बात करें तो मैंने आठ प्लेयर बेस मान के लिए Quinton de Kock, Rovman Powell, Jason Holder, Markram, Romario Shepherd और मार्को येंसन। और बॉलिंग की बात करें तो कागिसो रबाडा और ओडियन स्मिथ। अगर रबाडा की जगह नोकिया खेलेगा तो मैं नोकिया ले लूंगा, ओडियन स्मिथ की जगह अल्जारी जोसेफ खेलेगा तो उसको मैं फिक्स रख लूंगा। बाकी तीन प्लेयरों को आपको डिफरेंशियल को रोटेट करना है। जैसे यहाँ पे आप एक अकील हुसैन ले सकते हो, यहाँ पे अगर आप चाहो तो आप यहाँ पे रीजा हेंड्रिक सेफ है, अगर रिस्क लो तो राइले रोसो और डेविड मिलर को ले सकते हो, या फिर यहाँ पे अगर आप चाहो तो आप यहाँ पे जॉनसन चार्ल्स सेफ है, लेकिन रिस्क लेना चाहो तो निकोलस पूरन को ले सकते हो। यानी इन प्लेयरों में आप रिस्क ले सकते हो। सेफ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें, देखो दोस्तों अब तक जो मैच हुए ना वो हुए थे सुपर स्पोर्ट्स पार्क के ऊपर, लेकिन यहाँ से शायद मैं कैप्टनसी होल्डर को दे दूं और वाइस कैप्टनसी एडन मार्करम को दे दूं। इन दोनों के साथ मैं जाने की सोच रहा हूं अभी के लिए, क्योंकि मैं हमेशा सेफ ही कैप्टनसी के साथ जाता हूं जिसके ज़्यादा चांसेस होते हैं। आप अगर चाहो तो आप मार्को येंसन को दे सकते हो, ओडियन स्मिथ को दे सकते हो, क्विंटन डिकॉक को दे सकते हो, रोमन पोवेल को दे सकते हो, जिसका जो मन करे वो करो। तो दो, देखो दोस्तों ये था मेरी तरफ से साउथ अफ्रीका और वेस्ट इंडीज के बीच होने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मैच की dream eleven team prediction, pitch report और प्लेइंग इलेवन। मैं उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और हाँ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। आईपीएल आ रहा है, आईपीएल के अंदर हम बहुत अच्छी तरीके से फोड़ने वाले हैं और आपको ज़्यादा डबल ट्रिपल क्वालिटी के अंदर वीडियो मिलने वाली है। धन्यवाद।